गाइस, क्या आप जानते हैं कि Suspend होना, बर्खास्त होना और लाइन हाजिर होने में क्या अंतर है? चलिए मैं आपको बता देता हूं। अक्सर आप न्यूज़ में सुनते होंगे किसी कर्मचारी को Suspend कर दिया गया या किसी कर्मचारी को बर्खास्त कर दिया गया या कभी-कभी किसी कर्मचारी को लाइन हाजिर कर दिया गया। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Suspend होना क्या होता है। गाइस, Suspend होने को हिंदी में बोलते हैं निलंबित होना। Suspend होना यानी कि ऐसी स्थिति में किसी कर्मचारी को आधा वेतन मिलता है और उसे Suspend करने का अधिकार अपने से बड़े अधिकारी को होता है। और Suspend होने का एक टाइम ड्यूरेशन होता है, यानी कि किसी कर्मचारी को कुछ दिनों या कुछ महीनों के लिए Suspend किया जा सकता है और इस टाइम ड्यूरेशन के बाद उसे नौकरी पर फिर से रख लिया जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं बर्खास्त होना या डिसमिस होना। तो दोस्तों, जब कोई व्यक्ति बड़ा अपराध करता है तो इसकी जांच होती है और जांच के बाद दोषी पाए जाने पर उसको बर्खास्त किया जा सकता है और बर्खास्त करने का अधिकार उस डिपार्टमेंट के सबसे बड़े अधिकारी के पास होता है और एक बार बर्खास्त हो जाने के बाद वह व्यक्ति दोबारा नौकरी ज्वाइन नहीं कर सकता, यहाँ तक कि उसे दूसरी कोई और भी सरकारी नौकरी से भी नहीं लिया जा सकता है। बर्खास्त होने के बाद ना ही उस कर्मचारी को आधा वेतन मिलता है और ना ही उसे पीएफ मिलता है। गाइज, अब बात करते हैं लाइन हाजिर। आपने कई बार सुना होगा कि किसी पुलिस वाले को या किसी एसआई को लाइन हाजिर कर दिया गया, यानी कि लाइन हाजिर में किसी कर्मचारी का ज़्यादा नुकसान नहीं होता। जब कोई कर्मचारी छोटी मोटी गलती कर देता है तो उसको लाइन हाजिर कर दिया जाता है, यानी कि उसकी सैलरी भी पूरी मिलती है और उसका पद भी वही बना रहता है। सिर्फ उसको जिम्मेदारी वाले काम से हटाकर ऑफिस में प्रत्यक्ष रूप से काम करना पड़ता है। तो गाइस, अब आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि Suspend, डिसमिस और लाइन हाजिर में क्या अंतर होता है। यदि आप लोगों को ये जानकारी पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और यदि आप चैनल पर नए हैं तो इसी तरह के फैक्ट जानने के लिए इस चैनल को जरूर।